ए बानी बेहद प्रगटी श्री इंद्रावती के मुख, बहुत विधे हम रस पिए बेहद के सुख, बेहद के सुख। या बानी के कारणे कई करें तपसन। प्रणाम जी सुंदर साथ जी। प्राणाधार आत्म संबंधी सुंदर साथ जी, अक्षरातीत धामधनी श्री राज जी श्री इंद्रावती जी के हृदय धाम में विराजमान होकर प्रकाश हिंदुस्तानी के इस प्रकरण के माध्यम से हम सब सुंदर साथ को उस ब्रह्मवाणी की महिमा बता रहे हैं कि जो यदि हमारे बीच न होती तो हमारा क्या होता। हमें बहुत ही सरलतापूर्वक ये वाणी उपलब्ध हुई है। कहते हैं ना, पक्का पकाया खीर हमें पात्र में, बर्तन में ला करके दे दिया है राज्य ने, लेकिन फिर भी हम इतने अकर्मण्य बने हैं कि वो जो सामने परोसी परोसी हुई खीर को भी मुंह तक नहीं ला पा रहे हैं। कहने का तात्पर्य क्या है कि वाणी हमारे सामने है, लेकिन आज से कुछ वर्ष पहले तक भी हमने वाणी को रुमाल से खोल करके और वाणी को खोल करके देखना नहीं सीखा था। वर्तमान में धीरे धीरे सुंदर साथ में ये चेतना तो आ रही है कि वाणी सिर्फ ढकने की वस्तु नहीं है, वाणी सिर्फ पूजने की वस्तु नहीं है, वाणी तो ए सत वाणी मथ के लेओ जो इनको सार सार लेने की है। लेकिन वो जो चेतना धीरे धीरे आ रही है उसकी गति बहुत कम है। यदि हमने इसके महत्व को समझा, सही आंकलन किया, तो मुझे लगता है कि शायद हम और भाव से और ध्यान से और तीव्रता आतुरता के साथ में इसको पढ़ पाए, खोल पाए और मथ पाए। अन्यथा क्या होगा कि जैसे कोई सामान्य सी वस्तु आपके पर्स में हो तो आप क्या करेंगे कि चलो है, पड़ी हुई है, लेकिन अगर कोई आकर के अचानक कहे कि तुम्हारे पर्स में जो एक सामान्य सी चमकीली पत्थर थी ना, वो तो हीरा नहीं, हीरे से भी जो महंगा होता है ना, लाल जिसको कहते हैं या माणिक जिसको कहते हैं, ये तो वो पदार्थ है। आप क्या करेंगे, तुरंत पर्स खोल के ढूंढेंगे कि है कि नहीं, पहले चेक करें कि सामान्य समझ करके लापरवाही करके मैंने इधर उधर तो नहीं फेंक दिया। तो पहले चेक करेंगे और उसके बाद उसको और संभालेंगे और फिर प्रसन्न होंगे कि मेरे पास कितनी बड़ी दौलत है। आज हमने वाणी की कीमत को सही ढंग से आंकलन नहीं किया। अब महामती जी के माध्यम से ये वाणी का प्रकरण हमें महिमा बता रहा है कि इसको पाने के लिए लगातार पांच छह चौपाइयां हैं जिसका मैं भाव सरल रूप में बता देता हूं, फिर आगे मूल विषय में आते हैं। कहते हैं या वाणी के कारण कई करे तपसन, इस वाणी को प्राप्त करने के लिए। यहाँ वाणी का भाव क्या है? ब्रह्म ज्ञान को प्राप्त करने के लिए, क्योंकि जिन्होंने तपस्या की उनको नहीं पता था कि तपस्या करूंगा या तपस्या करूंगी तो ब्रह्म ज्ञान मिलेगा, ऐसा नहीं। हाँ, उन्हें परम तत्व की खोज थी, परम तत्व को पाने की, जानने की इच्छा थी, तो उन्होंने तपस्या की। ये वाणी तो नहीं थी उनके पास। आगे कहते हैं या वाणी के कारण कई पीवे अगिन। अग्नि पीने का तात्पर्य क्या है? आज हम यहाँ बैठे हैं, वैसे तो बाहर धूप है, ऊपर पंडाल है, उसके नीचे बैठने में भी हमें तकलीफ होती है। और ऐसे में ज्ञान से रहित होने पर भक्ति की इच्छा तो है किसी के मन में, लेकिन उसको पता नहीं है कि करना कैसे है। परिश्रम करना है ये पता है, तप करना है ये पता है, लेकिन कैसे करना है वो पता नहीं है। तो कई ऐसे साधु भी आपको दिखेंगे नदी के किनारे, मई जून की गर्मी में, तपती दोपहरी में रेती में बैठते हैं। अब रेती कितना गर्म होता है उस समय, और चारों तरफ आग जलाते हैं। तो ये हुआ अग्निपान करना। क्यों? क्योंकि उनके पास ज्ञान नहीं है। आगे क्या कहते हैं? या वाणी के कारण कई दमे देह, कईयों ने अपने शरीर का दमन किया। शरीर का दमन कैसे? आपने देखा होगा कभी यदि उज्जैन में जाएंगे या फिर हरिद्वार में, प्रयागराज में, या जहाँ जहाँ भी धार्मिक मेला लगता है, कुंभ का मेला लगता है, ऐसे जगहों पर जाएंगे तो देखेंगे कि कई साधु ऐसे होते हैं जो ऐसे हाथ खड़ा करके, जिनको ठाड़ेश्वरी कहा जाता है, हाथ खड़ा करके रहते हैं। ब्लड सर्कुलेशन तो ऊपर पहुंचता नहीं है, तो धीरे धीरे सारी नस नाड़ियां सूख जाती हैं, मांसपेशियां सब समाप्त हो जाती है, बस हड्डियों का ढांचा, सिर्फ हड्डियां ही रह जाती है। तो शरीर का दमन इस तरह से किया।
कई देखा होगा आपने, पेड़ में उल्टे लटके रहते हैं साधु। ये सब क्या है, उन्होंने अपने शरीर का दमन किया है, इंद्रियों का भी दमन किया है। कई तो पवाहारी हैं। पवाहारी मतलब सिर्फ हवा का, वायु का सेवन करते हैं, कहते हैं कि हमने कभी भोजन नहीं किया। पिछले कई वर्षों से लोग भोजन ग्रहण नहीं कर रहे हैं, बस सूर्य की ऊर्जा से और हवा से जी रहे हैं, ऐसा कहते हैं। तो अपने शरीर का दमन इस तरह से कर रहे हैं। कहते हैं या वाणी के कारण कई गले हेम, वैसे हिम शब्द है, हिम कहते हैं बर्फ को, क्योंकि हेम मतलब तो वैसे स्वर्ण को कहा जाता है, एक अपभ्रंश हो जाता है ना। तो कईयों ने अपने शरीर को बर्फ में गला दिया और कईयों ने अनशन किया। अनशन करने का मतलब व्रत किया, और यहाँ व्रत मतलब उपवास से, क्योंकि वास्तव में व्रत का मतलब क्या होता है कि किसी भी अच्छे कर्म को करने के लिए जो संकल्प लिया जाता है कि मैं, जैसे उदाहरण के लिए कि मैं आज के बाद कभी भी झूठ नहीं बोलूँगा, ये दृढ़ संकल्प हुआ, इसको कहते हैं व्रत। और कहा जाता है व्रतेन दीक्षा आपनोति, जिसके अंदर दृढ़ता वाला भाव होता है उसी को ज्ञान मिलता, उसी को दीक्षा मिलती है। तो अनशन किया, भूखों रहे, कई तरह के नियमों का पालन किया। आगे कहते हैं या वाणी के कारण कई भैरव झपावे। एक स्थान है पहाड़ में जिसके विषय में कहा जाता है कि यहाँ का जो देवता है उसको भैरव देवता कहते हैं, और लोगों ने सोचा कि इसको खुश करने के लिए हम यहाँ से कूद करके जान दे देंगे तो शायद भैरव देवता खुश हो जाएंगे, हमें मुक्ति मिलेगी। हमें तो अखंड मुक्ति का ज्ञान बैठे बिठाए मिल गया ना, इसलिए कीमत नहीं है। 2006 के छः की बात है, 2006 के अक्टूबर में मुझे सबसे पहले पन्ना जी जाने का सौभाग्य प्राप्त हुआ था। आप में से कई लोग गए होंगे। पन्ना जी में चोपड़ा जी के पास एक स्थान आता है जिसको कौवा शेर कहा जाता है। बहुत गहरी खाई है। तो हम जिस समय पहुंचे, हमारे पहुंचने से लगभग एक हफ्ते पहले वहां छह साधुओं ने कूद करके जान दे दिया था। क्यों? कि इससे हमारा देवता प्रसन्न होगा और हमें मुक्ति मिलेगी। जबकि इस तरह से आत्महत्या को तो मुक्ति का मार्ग कोई भी ग्रंथ कहता नहीं, आत्महत्या को तो पाप कहा गया है। लेकिन अब ज्ञान नहीं है तो लोग क्या करें। तो इसी तरह से भैरव देवता को प्रसन्न करने के नाम पर कई लोग पहाड़ी से कूद गए या वाणी के कारण तिल तिल देह कटावे, और कईयों ने तो तिल तिल करके अपने शरीर को कटा दिया है। कहा जाता है कि काशी में, बनारस में एक ऐसा स्थान था जहां पर भूगर्भ में, मतलब अंडरग्राउंड में आरियां चलती रहती थी और लोग अपने देवता को प्रसन्न करने के नाम पर, अपने इष्ट आराध्य को प्रसन्न करने के नाम पर ऊपर से कूद जाते थे और वहां पर कट करके मर जाते थे।
ऐसा होने के बावजूद भी कहते हैं किन एक बूंद न पाइया। वो प्रसंग बहुत बड़ा है कि किस किस ने क्या क्या किया। सार रूप में हम समझ गए कि इस वाणी को पाने के लिए, अखंड के ज्ञान को पाने के लिए कईयों ने तपस्या की, साधनाएं की, लेकिन कहते हैं किन एक बूंद न आइया पाइया। किसी को इस ब्रह्मवाणी की, इस ब्रह्म ज्ञान की एक बूंद भी नहीं मिली। और सामान्य लोगों की तो बात ही छोड़ दीजिए, किस किस को नहीं मिली। कहते हैं किन एक बूंद न पाइया, रसना भी वचन ब्रह्मांड धनियो देखिया, जो कहावे त्रैगुण। त्रैगुण वैसे त्रिगुण कहते हैं सत्व, रज और तम को, सत्वगुण, रजोगुण और तमोगुण को। तीन देवता उसके प्रतीकात्मक रूप माने जाते हैं। जैसे विष्णु जी को सतोगुण का प्रतीक माना जाता है, ब्रह्मा जी को रजोगुण का तथा शिव जी को तमोगुण का प्रतीक माना जाता है। वैसे ये बात ध्यान देनी चाहिए कि सब में तीनों गुण होते ही हैं। ऐसा नहीं है कि विष्णु जी में सतोगुण ही है, रजोगुण और तमोगुण नहीं होगा कभी, ये नहीं। ऐसा नहीं है कि शिव जी में कभी सात्विकता नहीं आई होगी, हमेशा तमस में रहते हैं, ऐसा नहीं है। जब वो ध्यान की अवस्था में है तो वो सात्विक हैं, लेकिन जहां उनके उग्र रुद्र रूप की आवश्यकता पड़ती है वहां वो तमोगुणी हो जाते हैं। इसी तरह से विष्णु जी, पौराणिक मान्यता के हिसाब से भी विष्णु जी जब ध्यान अवस्था में है, सामान्य अवस्था में तो सतगुणी है। जहां राक्षसों का संहार करना पड़े वहां पर उनको रजोगुणी या तमोगुणी होना ही पड़ेगा, वहां क्रोध दिखाना ही पड़ेगा। और क्रोध कहाँ से आती है? काम है ऐसा क्रोध ऐसा रजोगुणात् समुद्भव, गीता का कथन। हमारे अंदर भी तीनों गुण होते हैं। सामान्य रूप में मनुष्य को रजोगुणी कहा जाता है सामान्य रूप में। अच्छा, जब हमारे अंदर भोजन के कारण, अत्यधिक निद्रा के कारण, आलस्य प्रमाद के कारण तमोगुण और तमोगुण के कारण आलस्य प्रमाद दोनों एक दूसरे के पूरक होते, जब बनते चले जाते हैं तो किसी समय में जाकर के मनुष्य ही तामसी हो जाता है, तब वह राक्षस बनता है। जब भोजन, आहार, विहार, साधना, तप, भक्ति के कारण उसके अंदर सात्विकता का विकास होता जाता है तो वो सतोगुणी बनता है, उसे देवता कहा जाता है। और वहीं जब सामान्य अवस्था में रहता है तो वही मनुष्य है। रावण, कंस इत्यादि अलग प्रजाति के नहीं थे कि किसी के बड़े बड़े सींग हैं जो टीवी में दिखाया जाता है, ऐसा नहीं है। केवल उनकी प्रवृत्ति राक्षसी थी। जैसे रावण के विषय में कहा जाए तो रावण कौन था?
ऋषि की संतान थी ना, विश्व विश्रवा ऋषि का पुत्र था, पुलत्स्य ऋषि का नाती था। तो है वो मनुष्य ही, लेकिन कर्म उसके कैसे हैं? तामसी, इसलिए उसको राक्षस कहा गया। तो यहाँ पर जो त्रिगुण कहा गया है वो ब्रह्मा विष्णु महेश हैं। तीनों में एक एक गुण की प्रधानता है, बाकी दोनों गुण गौण हो जाते हैं। तो उन्होंने भी खोज किया, ब्रह्मज्ञान को पाने की कोशिश की, लेकिन नहीं जान पाए। हाँ, राज्य के हुक्म के द्वारा उन्होंने पुराण संहिता, माहेश्वर तंत्र और इससे भी पहले Veda इत्यादि में, भागवत में, अनेक पुराणों में संकेत रूप में लिखवा दिया। आप पुराण संहिता को देखेंगे तो वहां पे इश्क रब्द का ऐसा वर्णन है, उसको पढ़ करके लगेगा कि नहीं, शायद हम वाणी ही पढ़ रहे हैं। माहेश्वर तंत्र में आप देखेंगे तो ऐसा लगेगा कि हाँ, ये तो इसमें तो वाणी Bitak का ज्ञान है, ऐसा लगेगा। वो राज्य के हुक्म से लिखा गया है। जैसे वाणी कहते हैं ना, हुक्म Veda कतेब में लाखों लिखे निशान, निशानियां लिखवाई गई है, लेकिन हाँ, जिन्होंने लिखवाई उनको पता नहीं है कि ये जो निशानियां लिखी गई है मेरे माध्यम से वो है क्या। इसीलिए तो शिव जी साठ साठ हजार दिव्य वर्षों की समाधि लगाते हैं, तो उनको सिर्फ इशारा मिलता है कि जिसका आप ध्यान कर रहे हैं, जिसकी आप भक्ति कर रहे हैं, वो भविष्य में अट्ठाईसवें कलयुग में आने वाले हैं, सातवें मनवंतर के अट्ठाईसवें कलयुग में। तो वो कहते हैं कलीर धन्य कलीर धन्य कलीर धन्य महेश्वर यत्र ब्रह्म प्रियाणाम च वासना समुपावेशन। लेकिन पता नहीं है उनको कि मैं क्या कह रहा हूँ, उनसे तो कहलवाया गया है। जैसे एक उदाहरण के लिए, यहाँ तो हम सब वाणी को पढ़ने वाले हैं, समझने वाले हैं। कोई ऐसा व्यक्ति है जिसकी बुद्धि बहुत तेज है और उसको हम में से किसी ने कोई चर्चा याद करा दी है, अब याद करके वो इश्क रब्द को भी दोहरा रहा है, उसमें बीच बीच में चौपाई भी कह रहा है, धर्म ग्रंथों के प्रमाण भी दे रहा है और आपको सुना रहा है। आप तो समझ जाएंगे क्योंकि आपके अंदर वो संस्कार है वाणी को पढ़ने के, सुनने के, समझने के। जिसने सिखाया होगा वो भी समझ जाएगा, लेकिन जो बोल रहा है वो समझेगा कि नहीं। उसको तो सिर्फ बुद्धि तेज है, वो समझ नहीं है, वो जागृत बुद्धि और निज बुद्धि नहीं है, केवल स्वाप्निक बुद्धि है। क्योंकि वाणी क्या कहती है, एते दिन त्रैलोक में होती बुध सुपन, सो बुध जी बुध जागृत ले प्रगटे पूरी नौतन। तो ये जो जागृत बुद्धि का ज्ञान हमें मिला, यही तो ये वाणी है।
अब हमारी कमी क्या हो जाती है कि इस वाणी को प्राप्त करने के लिए, परब्रह्म की पहचान को प्राप्त करने के लिए सबसे पहले श्यामा जी ने जो तन धारण किया, उन्होंने कितना प्रयास किया। वाणी कहते हैं ना, पिया में बहुत भांत तो को खोजिया, छोड़ धंधा सब और, पूछत फिरो सुहागनी कोई बतावे पिया ठोर। श्यामा जी ने कितना प्रयास किया, कहाँ कहाँ नहीं गए वो। मैंने इसलिए प्रश्न सबसे पहले रखा था कि वाणी हमें नहीं मिली होती तो हमारा क्या होता। कहीं हम कोई पत्थरों में सिर पटक रहा होता, कोई किसी नदी तीर्थ इत्यादि में जाकर के सोच रहा होता कि मैं तो मुक्ति पाने का कार्य कर रहा हूँ या कर रही हूँ। कोई किसी प्रकार का व्रत करता, कोई शनिदेव का व्रत रख रहा होता, कोई हनुमान जी की उपासना कर रहा होता, कोई हो सकता है कि मज़ारों में जाकर के सिर पटक रहा होता, लेकिन हमें तो बैठे बैठाए राज जी ने उन सभी झंझटों से, उन सभी कष्टों से निवृत्ति दे दी है। आज हम सोचें कि देवचंद्र जी की तरह हमें शुरुआत करनी पड़ती तो हमारा क्या होता। आज मान लीजिए कि दो दिन का प्रोग्राम भी नहीं है ढंग से, कल रात को आए हम, आज दोपहर में चले जाएंगे। हमसे तो इतना भी नहीं हो पाता है कि छः घंटे एक दिन में तीन घंटे निकालने होते हैं, तो दिन में तीन घंटे भी हम ढंग से राज्य के लिए नहीं निकाल पाते। पहचान होने के बाद, वाणी Bitak पढ़ने के बाद सोचिए कि ज्ञान ही नहीं मिला होता तो हमारा क्या होता। हमारा जीव पुनरपि जननम पुनरपि मरणम, इसी चक्कर में फंसा रहता, इसी चक्र में घूमा रहता। अखंड मुक्ति का तो उसको पता ही नहीं होता, मिलना तो दूर, उसको पता भी नहीं होता कि अखंड मुक्ति नाम की कोई वस्तु होती भी है कि नहीं। क्योंकि वाणी को एक तरफ रख दीजिए, Bitak को एक तरफ रख दीजिए, तो Nijanand दर्शन के अलावा और कोई है जो दुनिया में अखंड मुक्ति की बात करता है? चार तरह की मुक्ति की बात करते हैं, सालोक्य, सामीप्य, सारूप्य और सायुज्य। वरना दुनिया में जैसे उदाहरण के लिए पौराणिक ग्रंथों का कथन है कि विष्णु जी के सभी अवतारों में श्री कृष्ण जी का अवतार सबसे प्रिय है, सबसे महान है। कहते हैं विष्णु नामनाम च सर्वेषाम सारत सारम परात्परः कृष्णेति सुंदर नाम मंगल मुक्तिदायक। लेकिन अब कह रहे कृष्ण जी का नाम कैसा है? मुक्ति देने वाला है। लेकिन वो कौन से कृष्ण जी हैं वो वाणी बताती है। अन्यथा वाणी को, जैसे मैंने पहले ही कहा, वाणी को एक तरफ रख दिया जाए, यदि वाणी न होती तो दुनिया कौन से विष्णु को, कौन से कृष्ण को जानती?
जिन्होंने 112 वर्ष लीला की, उन्होंने कहीं अखंड मुक्ति की बात की है? वो तो साफ कहते हैं कि जातस्य ही ध्रुवो मृत्यु ध्रुवम जन्म मृतस्य च। कहते हैं हे अर्जुन, जिसने जन्म लिया है उसका मरना निश्चित है और जो मरता है उसका दोबारा जन्म लेना निश्चित है। कृष्ण जी खुद कहते हैं कि तेरे और मेरे तो अनेक जन्म हो चुके हैं, तो वो अखंड मुक्ति की बात कहाँ से करते हैं? अखंड मुक्ति की बात उन्होंने नहीं की है। और यदि गीता में कहीं मुक्ति की थोड़ी सी भी बात की है तो वो राज जी ने कहलवाया है, जैसा कि कृष्ण जी ने स्वयं स्वीकार किया महाभारत के आश्वमेधिक पर्व में कि परम ही ब्रह्म कथितम योग युक्तेन तन्मया। लेकिन इसके अलावा कहीं भी उन्होंने अखंड मुक्ति की तो बात ही नहीं की है। तो जब बात ही नहीं तो दुनिया इच्छा कहाँ से करती, खोज कहाँ से करती। इसलिए हमारी भी हालत क्या होती कि हम भी जैसे प्रकाश की वाणी कहते हैं ना, चींटी हार ऊँट कतार की तरह हम भी लगे रहते, किसी न किसी देवी देवता को अपना इष्ट बनाते, अपना आराध्य बनाते। और अभी हम मेले में जाते हैं कहीं पर, कुंभ इत्यादि में, दृष्टा भाव से देखते हैं ना। अभी तो हम मेले को किस भाव से देखते हैं? या तो हम राज्य की वाणी को पहुंचाने जाते हैं प्रचार प्रसार के लिए, या फिर देखने जाते हैं कि लोग क्या करते हैं मेले में। लेकिन वाणी नहीं होती तो हम भी उन्हीं में से होते। आज हम दृष्टा भाव में हैं, वरना बिना वाणी के क्या होती। जैसे वाणी कहते हैं ना, तुम आइया छल देखने भील गैया माहे छल, हम भी छल में रल भील गए होते। इसीलिए हम सब सुंदर साथ को वाणी के महत्व को जानना होगा, समझना होगा। और सिर्फ समझना पर्याप्त नहीं है, उसकी कीमत तो अदा करनी पड़ेगी ना। अभी हमारे हिसाब से वाणी की कीमत क्या है? कोई सोचेगा कि 600 रुपये दे के खरीद के लाए हैं, नहीं, वो तो सिर्फ कागज की कीमत है। वो किसकी कीमत है? कागज। और जो इस कागज में उन शब्दों को छापने में खर्च हुआ है वो सिर्फ उतनी कीमत है। लेकिन वास्तव में ब्रह्मवाणी की कीमत क्या है? कोई लगा सकता है? नहीं लगा सकता, किसी भी तरह नहीं लगा सकता। इसीलिए तो ये वाणी अनमोल है। सोचिए कि हमने चौपाई में तो सरलतापूर्वक कह दिया कि ब्रह्मांड धनियो देखिया जो कहावे त्रैगुण, त्रैगुण को भी नहीं मिले। और हम सरलतापूर्वक ये, ये भी कह देते कि त्रैगुण हमारे खिलौने, लेकिन जितना आसान कहने में है उतना क्या हमारी करनी में है? हम जितनी आसानी से दुनिया को खिलौना कह देते हैं, वो तो वो समझ हमें कहाँ से मिली? कहाँ से? वाणी से मिली। बिना वाणी के तो हमारी अवस्था क्या होती, सोचिए। वाणी की महिमा कितनी है। आप में से Bitak किस किस ने सुना है? पूरी Bitak की चर्चा किस किस ने सुनी है? एक बार हाथ खड़ा करेंगे। कुछ ही लोग हैं।
पढ़ा किस किस ने है टीकाएं? आप में से कई लोगों ने पढ़ी होगी, कई लोगों को हाथ उठाने में भी आलस्य आ रहा है, चलिए कोई बात नहीं। तो Bitak में एक प्रसंग आप पढ़ते हैं शुक्राना आकोट का, है ना। उस आकोट के शुक्राने में राज्य को शुक्रिया अदा किया गया है कि राज्य आपने हमें, हम पर जो कृपा की है उसके लिए आपको धन्यवाद है, ऐसा बताया गया है। उसमें दो तरह की कृपा का वर्णन है कि नहीं, जाहिरी और बातिनी। जाहिरी कृपा में उन्होंने हमें ब्रजमंडल में जैसे रक्षा की उसका वर्णन है। जागनी के ब्रह्मांड में जहां जहां गए, जहां जहां जैसे जैसे रक्षा हुई, उन सब का वर्णन है। लेकिन बातिनी मेहर में क्या है, पहले संपूर्ण ब्रह्मांड का वर्णन किया, रास की लीला से लेकर के बेहद की लीला, परमधाम की लीला का वर्णन किया और आखिर में क्या बताया कि मैंने तुम्हें वो समझ दी है। कैसे? इस वाणी के द्वारा। Bitak में एक चौपाई आती है, बहुत ही महत्वपूर्ण है इस वाणी को समझने के लिए। और हमने क्या किया कि उस चौपाई का भाव ही नहीं लिया। वो चौपाई क्या है, याद है तो साथ में दोहराना, याद नहीं है तो याद रखना, अभी याद ना आए तो यूट्यूब से चर्चा सुन करके लिख करके भी याद रखना। Bitak की चौपाई कहती है कि दई में तुमको कुलजम, इनको किया गरक, पढ़ो मेरे, नहीं शायद मैं गलत बोल रहा हूं, पढ़ो मेरे कलाम को है कि ढको मेरे कलाम को है, क्या है? पूजो मेरे कलाम को, ऐसा कुछ है? कुछ नहीं, क्या है? पढ़ो मेरे कलाम को तो भागे सारी शक। यदि पढ़ेंगे नहीं तो सामान्य भाषा का ज्ञान रखने वाला भी नहीं और नहीं तो में फर्क समझता है। इंग्लिश जो पढ़े होंगे साथ में दो शब्द जुड़ते हैं, इधर के साथ में और जुड़ता है, नेदर के साथ में नॉर जुड़ता है, ठीक है। इसी तरह से वाणी में क्या कहते हैं कि ए सतवाणी मत के लेऊं जो इनको सार, है ना। अच्छा नहीं लूं तो, नहीं मथू तो सार नहीं मिलेगा। बिल्कुल सामान्य है, इसमें कोई बहुत गहरा व्याकरण लगाने की जरूरत नहीं है। लेकिन हमने क्या किया, क्या हमने वाणी पढ़ी? हम में से कितने लोग हैं जिन्होंने शुरुआत से लेकर के आखिर तक वाणी को समझ के पढ़ा है, पाठ में नहीं। और पाठ चलिए मान लेते हैं कि पाठ भी यदि एक एक शब्द हमने पढ़ा होता तभी हमारे अंदर बहुत सारी बातें तो चली जाती। लेकिन हम तो पाठ भी कैसे करते हैं, एक होता है ना, मैं साफ कह रहा हूं, जैसे कोई सरकारी मजदूर होता है, आपके पास, आप यदि ऐसे व्यक्ति को मजदूरी में बुलाते हैं तो वो कैसे काम करता है कि सूर्योदय होने के बाद में आठ नौ बजे के बाद आता है और फिर पाँच बजे अगर जाना होगा तो पौने पाँच बजे वो जाने के लिए तैयार होता है और बीच में भी काम करेगा तो कैसे करेगा? जैसे एक वो चोर गाय होती है, पता है, गाय होती है ना बहुत सारी, उसमें से जो खुली गाय होती है वो यदि फसल में घुस जाए तो एक तरफ से पूरा नहीं खाती है, यहाँ थोड़ा खाएगी, थोड़ा आगे जा करके इस तरह से चलती है ना, उस तरह से काम करते हैं। हम भी वाणी को पाठ भी करते हैं तो ऐसे पढ़ते, ऐसे पन्ने पढ़ते, ऐसे, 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 ऐसे करके पन्ने पलटते हैं, जैसे कि हमें पन्ने पलटने का रिकॉर्ड बनाना हो। नहीं, वाणी को हमें समझने की आवश्यकता है। वाणी को हमें सिर्फ समझने की नहीं, समझ करके दिल में उतारने की आवश्यकता है। और मैं सभी सुंदर साथ से आग्रह करना चाहूँगा, क्योंकि समय तो बहुत ज़्यादा नहीं है, क्योंकि संपूर्ण वाणी पाने में इतना समय लगा, अवतरित होने में इतना समय लगा, हम तक पहुंचने में इतना समय लगा, तो आधे घंटे में कैसे समझ जाए, है ना। लेकिन मैं सिर्फ आपको ये ब-, ये समझाऊंगा कि समझना कैसे है। जब भी हम वाणी पढ़ें तो इसको किताब समझ करके ना पढ़ें, इसको ग्रंथ समझ के ना पढ़ें। जब हम पढ़ें तो हमें सिर्फ इतनी समझ होनी चाहिए कि वाणी धामधनी की है। Bitak में कहते हैं ना, वाणी धामधनी की चौदह तब को हैयात। तो धामधनी की वाणी समझ करके, अब वाणी के ज्ञान में स्तर अलग-अलग है, समझाना हमें है, जगाना हमें है, लेकिन स्तर अलग-अलग है। कहीं पर तो जीव को प्रबोधित किया है विशेष रूप से, विशेष रूप से, ऐसा नहीं कि पूरी की पूरी वाणी वैसी है। आप रास पढ़ेंगे, प्रकाश पढ़ेंगे, कलश पढ़ेंगे या बहुत सारे किरंतन के प्रकरण पढ़ेंगे तो वहां जीव को जगाने की वाणी है। ऐसा नहीं कि आत्मजागृति का कुछ नहीं है वहां पर, लेकिन अधिकांश बातें। इसी तरह से जब आप खिलवत, परिक्रमा, सागर, श्रृंगार पढ़ते हैं तो वो आत्मा का खुराक है, आत्मा का आहार है। तो जब हम वाणी पढ़ें, बस ये ध्यान में रख करके पढ़ें कि पहली बात तो ये कि वाणी हमारे लिए कही गई है। सागर श्रृंगार की वाणी पढ़ें, खिलवत की वाणी पढ़ें तो ऐसे पढ़ें जैसे कि राज्य हमसे बात कर रहे हैं और हम राज्य से बात कर रहे हैं। जैसे हम राज्य से कैसे बात करें, जैसे श्यामा जी ने कहा ना, पिया में बहुत भांत तो को खोजिया, हम भी तो खोज रहे हैं राज्य को, अब तक तो मिले नहीं है ना, मिले होते तो यहाँ क्यों बैठ रहे होते हम सब।
तो हम राज्य को पाने के लिए खोज कर रहे हैं अनेक तरीके से, उस तड़प से पढ़े। और दूसरा राज्य कैसे बात कर रहे हैं, जैसे श्रृंगार का अंतिम प्रकरण खोलिए, उसकी पहली चौपाई क्या कहती है? रूहों मेरे तुम्हारा आशिक। कौन किसको कह रहा है? राज्य हमें कह रहे हैं, हम सभी ब्रह्म सृष्टि को कह रहे हैं कि मैं तुम्हारा आशिक हूँ, मैं हर पल तुम्हें सुख देना चाहता हूँ, आनंद देना चाहता हूँ। फिर हमें ये नहीं देखना है कि ये ललिता सखी कह रही है, कि ये मिहिर राज कह रहे हैं, कि ये जसिया सखी कह रहे हैं, कि छत्रसाल जी कह रहे हैं। नहीं, राज जी कह रहे हैं, शोभा अलग अलग ब्रह्मात्मा को दी है, ये भी बुद्धि हमारी कह रही है, उतना भी नहीं कहना। सिर्फ राज्य और हमारे बीच की बात है। कुछ बातें जो राज्य हमसे कह रहे हैं, कुछ हमारा भाव इंद्रावती के माध्यम से व्यक्त हो रहा है। हमारी वकील बनी है ना इंद्रावती जी, सिंधी में बनी है कि नहीं? लेकिन वो अवस्था कब आएगी? वाणी ऐसा नहीं कि आप सीधे मारिफत को समझ लेंगे, ऐसा नहीं है। हाँ, हमें समझना होगा, धीरे धीरे करके स्तर बनता है, लेकिन ऐसा नहीं कि अभी हमारा स्तर नहीं है, जब स्तर बनेगा तब पढ़ेंगे, ऐसा नहीं है। स्तर कैसे बनता है? एक चौपाई है जिसका भाव कई बार सुंदर सा थोड़ा गलत तरीके से ले लेते हैं, मैं थोड़ा उसको स्पष्ट करके फिर समाप्त करूंगा। एक चौपाई है, बेशक इल्म ना समझो तो सऊर करो सब मिल। इसका भाव क्या होता है कि हम सब ऐसा समझते हैं कि यदि आपको बेशक इल्म से भी समझ में ना आए तो आपस में बैठ करके विचार विमर्श करना, बातचीत करना, इसका भाव ऐसा लिया जाता है, जबकि इसका ये आधा अधूरा भाव है। क्योंकि मैं आपसे सवाल पूछूं कि वाणी बेशक इल्म है, जागृत बुद्धि निज बुद्धि का ज्ञान है, हमारी बुद्धि अभी स्वप्निक बुद्धि की है, जब वाणी से समझ में नहीं आ रहा तो आपस में बात करने से कैसे समझ में आ जाएगा? नहीं आ सकता। सौर का मतलब होता है चाल चलन। आप उत्तर प्रदेश की तरफ जाएंगे, पश्चिमी उत्तर प्रदेश में, तो सौर कहते हैं चाल चलन को। तो यहाँ सौर करो सब मिल का मतलब यह है कि हम में से जिसको जितना जितना समझ में आ रहा है उस पर चलना शुरू करें। चलना शुरू करने से क्या होगा, जितना चलते हैं हम उतनी पात्रता बनती जाती है, जितनी पात्रता बनेगी फिर हमें वाणी और अधिक समझ में आने लगेगी। जैसे एक उदाहरण के लिए, राज्य की मेहर की वर्षा हो रही है, लेकिन आपको कहा जाए कि एक बांस की ना टोकरी मिलती है, ठीक है, नेपाल की तरफ आप जाएंगे तो उसको डोको कहा जाता है, ठीक है, बांस की छलनी होती है।
अब अगर ये कहा जाए कि नहीं राज्य की मेहर तो हो रही है, लेकिन उसमें यदि पानी को टिकाना है तो टिकेगा, उसमें तो छेद होते हैं। लेकिन उसको टिकाने का एक तरीका क्या होता है कि यदि उसको उस पानी में डुबोए रखेंगे लगातार लंबे समय तक, क्या होगा, वो बांस ना थोड़ी कुछ समय के बाद में फूल जाता है तो छेद बंद हो जाते हैं, तो पानी टिकता है। इसी तरह से हमारे हृदय रूपी पात्र में छेद है, राज्य की वाणी में हम डुबोए रखेंगे, चितवनी में सेवा में डुबोए रखेंगे तो क्या होगा, वो छेद धीरे धीरे भरते जाएंगे। जैसा वाणी कहती है, करनी माफक कृपा, कृपा माफक करनी। तो हमारी करनी जैसे जैसे हमारा चाल चलन जैसा होता जाएगा, हमें वाणी की समझ आती जाएगी। तो जैसे मैं जितने भी सुंदर साथ मुझसे मिलते हैं, सुंदर साथ की मैं बात कर रहा हूँ, जो नया व्यक्ति जुड़ा है उसकी मैं बात नहीं कर रहा, जो सुंदर साथ पुश्तैनी प्रणामी है या फिर जो पंद्रह बीस साल से या पाँच सात साल से भी वाणी को पढ़ रहे हैं, चर्चा सुन रहे हैं, राज्य की बातें समझ में आती है, वो सुंदर साथ यदि मुझसे पूछता है कि मुझे वाणी पढ़नी है, कहाँ से शुरुआत करूँ, मेरा व्यक्तिगत विचार है, ऐसा नहीं कि वाणी में कहीं लिखा है कि तुम यहाँ से शुरू करो, लेकिन मेरा ऐसा मानना है कि खिलवत की वाणी से मैं शुरू करने की सलाह देता हूँ, क्योंकि खिलवत की वाणी में सबसे पहले मैं खुद ही को मारा गया है। जैसे ही मैं खुद ही मरी, काम हमारा आसान हो गया है ना, आसान हो जाता है ना। जो कोई मारे इन दुश्मन को करे सब दुनिया को आसान। मैं खुद ही के दुश्मन को मार दिया अहंकार को, तो दुनिया के लिए आसान हो जाता है। तो वाणी को हम पढ़ना शुरू करें, आपकी सुविधा के अनुसार आप रात से भी शुरू कर सकते हैं, किरंतन से भी शुरू कर सकते हैं। मुझे अच्छा लगता है कि मैं खिलवत से शुरू करूँ, दूसरों को भी मैं ये राय देता हूँ। आपको अच्छी लगे तो आप मान लेना, लेकिन कहीं ना कहीं से तो शुरुआत तो करनी पड़ेगी ना। आज हमारे समाज में क्या हुआ है, इस बात को बहुत ध्यान से सुनने की और समझने की ज़रूरत है। हम कई बार प्रचार प्रसार के लिए जाते हैं, सुंदर साथ को वाणी पढ़ने के लिए प्रेरित करने का प्रयास करते हैं, तो सुंदर साथ कहते नहीं नहीं, वाणी तो समझी नहीं जा सकती, वाणी तो बहुत मुश्किल है, वाणी की बात नहीं करनी चाहिए अभी, अभी सुंदर साथ का वो स्तर नहीं है, ऐसा कहते हैं। अच्छा, जब बात शुरू ही नहीं करेंगे तो स्तर कब बनेगा, कहाँ से बनेगा, कैसे बनेगा? शुरुआत तो करनी पड़ेगी ना। कहते हैं घोड़े पे जो चढ़ने वाला होता है वही तो गिरता है, एक बार गिरता है फिर संभलता है, अगली बार क्या समझेगा कि अच्छा ऐसा करने से गिरता है तो ऐसा नहीं करना है, वो दूसरा तरीका आजमाएगा। वाणी भी उसी तरह से समझ में आई, समझी जा सकती है। ऐसा नहीं है कि इसको बहुत बड़ा हवा बना दिया गया। दुनिया में इतने सारे धर्म ग्रंथ हैं, लोग सोचिए कि कोई सॉफ्टवेयर इंजीनियर है, ठीक है, कंप्यूटर में एक लैंग्वेज प्रयोग किया जाता है, उसको कहते हैं बाइनरी लैंग्वेज। बाइनरी लैंग्वेज में आप कुछ भी लिखें, बस कंप्यूटर दो ही चीज समझ, समझता है, जीरो और एक। अच्छा, अपनी बात को सिर्फ जीरो और एक से समझाना आसान है?
आसान है कि मुश्किल? आपके पास और कोई शब्द ही नहीं है, सिर्फ जीरो और एक है। बस कहीं जीरो दो तीन बार लगाना है, कहीं एक लगाना है, बस ये करना है। लेकिन ये कॉम्बिनेशन तो कितना मुश्किल है। सोचिए कि आज के बच्चे जब कंप्यूटर लैंग्वेज समझ सकते हैं तो ये प्रेम की भाषा नहीं समझ सकते। राज्य की भाषा कौन सी है? और एक तो प्रेम की भाषा प्रकट की है तो बिल्कुल सरल हिंदुस्तानी भाषा में, और उसके बाद भी क्या कहा, सबको सुगम जान के कहूंगी हिंदुस्तान। यदि इसको दुर्गम ही बनाना था राज्य को, यदि ये वाणी इतनी मुश्किल होती तो सुगम बनाया ऐसा राज्य क्यों कहते? हम तो राज्य को झूठा साबित कर रहे हैं कि नहीं वाणी बहुत दुर्गम है। राज्य कह रहे सबको सुगम जान के कहूंगे हिंदुस्तान, तो दुर्गम किसने बनाया? हवा। एक हवा बना दिया गया कि वाणी समझी नहीं जा सकती। कारण क्या इसका? मान लीजिए कि एक उदाहरण के लिए ये गांव है, इस गांव में मैं इकलौता ड्राइवर हूं, ठीक है। किसी ने गाड़ी खरीदी, अब मुझे वो ड्राइविंग के लिए बुलाते हैं, मैं मनचाहा पैसा लेता हूं उनसे क्योंकि और कोई ड्राइवर नहीं है। अब कोई कहता है कि भाई साहब मुझे ड्राइविंग सिखा दीजिए, मैं कहता हूं नहीं नहीं बहुत मुश्किल है। क्यों? क्योंकि मुझे सिखाने की इच्छा नहीं है। सिखाने की इच्छा क्यों नहीं है? क्योंकि यदि मैं उसको ड्राइविंग सिखाऊंगा तो मेरी कीमत आधी हो जाएगी, आधी। अच्छा, चार लोग सीख गए तो क्या होगा, मेरी कीमत पच्चीस प्रतिशत हो जाएगी। अच्छा, दस लोग, सौ लोग सीख गए तो क्या होगा, अब मेरी कीमत एक परसेंट होगी, है ना। तो वाणी को बहुत मुश्किल है ऐसा कह करके जो लोग ऐसा कहते हैं वो चाहते हैं कि सुंदर साथ वाणी को समझे ही ना, ताकि जहां वाणी समझने की आवश्यकता वहां सुंदर साथ हमें बुलाए, हमारा दुकान चलता रहे। वाणी कहती है गोविंद के गुण गाय के तापर मांगदान। हमने कहा कि ठीक है राज जी, हम गोविंद का गुण गा के नहीं मांगेंगे, हम तो आप ही के नाम से मांगेंगे। अब आपको क्या करना है आप करके दिखाइए। ये तो राज्य के लिए भी चुनौती हुई ना। तो इसीलिए मैं सभी सुंदर साथ से आग्रह करना चाहूँगा कि राज्य ने जो कहा कि सबको सुगम जान के, मैंने तो एक कंप्यूटर का सिर्फ दृष्टांत दिया। बच्चे आज फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी की इतनी मोटी मोटी किताब पढ़ जाते हैं, यूपीएससी की तैयारी करते हैं। सोचिए कि ये तो मुश्किल है ना। कई भाषाएं सीखते हैं, एक दो नहीं अनेक भाषाएं सीखते हैं। जब उतना आसान है तो वाणी समझना जो इतनी सरल भाषा में है, जो कि राज्य के, के हृदय का प्रेम हम ब्रह्म सृष्टियों के लिए है, तो इस ये समझना कितना मुश्किल है। बस उतना ही मुश्किल है जितना हमारे हृदय में उस वाणी को समझने की इच्छा प्रकट करना है। यदि इच्छा प्रकट करना सरल हो गया या इच्छा हमारे हृदय में प्रकट हो गई तो समझना भी बहुत सरल हो जाएगा, क्योंकि वो भी मनुष्य हैं जो समझा रहे हैं, जो चर्चा कर रहे हैं। हम भी तो एक मनुष्य ही हैं ना।
हमारी भी बुद्धि वैसी है। आज समाज में हमसे बहुत तीव्र बुद्धि वाले व्यक्ति हैं, बहुत मोटी मोटी किताब की पढ़ाई कर रहे हैं। हमने तो बस वाणी की कुछ चौपाइयाँ समझ ली है, हम आपके बीच में कला रहे हैं तो आपको लग रहा है कि नहीं बहुत बड़ा काम हो रहा है। नहीं, मैं स्पष्ट कह रहा हूँ कि वाणी को समझना बहुत ही सरल है। हाँ, ये हो सकता है कि कहीं-कहीं कोई ऐसा गुह्य रहस्य जो हर कोई नहीं खोल सके, लेकिन वो भी कोई दूसरा खोल के नहीं समझा सकता, वो भी आपको स्वयं ही समझना पड़ेगा। लेकिन वो तब समझ में आएगी जब आपकी पात्रता बनेगी। वो, वो तो फिर किसी गुरु के द्वारा भी नहीं समझा जा सकता है। लेकिन हाँ, वाणी की जो सामान्य बातें हैं जो हमारे जीव की जागृति से संबंधित है, वो समझी जा सकती है। जब जीव की जागृति होगी तो आत्म जागृति की बात और सरल हो जाएगी। तो जैसे जैसे हम आगे बढ़ते जाएंगे, सोचिए कि यदि हमें वाणी समझ में न आनी होती तो वाणी ये नहीं कहती चौपाई खुद में कि विश्वास करीने दौड़सी जेह तारतम नो फल लेसी तेह। दौड़ने की तो जरूरत है ना, जितनी समझ में आए उतने में तो दौड़ने की जरूरत है। किस पर विश्वास करना? वाणी और वाणी देने वाले पर। मैं ये उदाहरण बार बार देता हूँ, सुंदर साथ को समझने में आसानी हो इसलिए कि जैसे आपको नाइट ट्रैवलिंग करना है, रात को आपको जाना है यहाँ से सूरत के लिए, अहमदाबाद के लिए, कहीं के लिए भी, आप गाड़ी में बैठते हैं तो आपको सूरत तक दिखाई पड़ता है? सूरत तक दिखाई पड़ता है? नहीं दिखाई पड़ता ना। लेकिन आप जब हेडलाइट ऑन करते हैं तो कितना दिखाई पड़ेगा? 500 मीटर या 1 किलोमीटर। फिर भी आप आगे बढ़ते हैं, क्यों? क्योंकि जैसे जैसे आप आगे बढ़ते हैं वैसे वैसे गाड़ी की हेडलाइट आपको प्रकाश दिखाती रहती है। सोचिए कि उस जड़ प्रकाश पर तो भरोसा है हमें, और हम चल पड़ते हैं अपने मंजिल की ओर रात के अंधेरे में, हमें वह चिदघन स्वरूप राज्य पर भरोसा नहीं है। जो श्यामा जी को रेतीले रास्ते पर कच्छ के रण में अकेला नहीं देख सकता तो साथ में चलता है सिपाही का वेश धारण करके, तो क्या वो श्यामा जी से आपको कम प्रेम करता है? ऐसा तो नहीं है ना। इस दुनिया की तरह श्यामा जी पटरानियां हैं और हम दासियां, ऐसा तो नहीं है। हमारे और श्यामा जी में कोई फर्क तो है नहीं। तो श्यामा जी की रक्षा के लिए वो आ सकते तो हमारे लिए नहीं आ सकते। और यहाँ तो हमें रण में दौड़ने की भी जरूरत नहीं है, बस इस मायावी रण में इस वाणी का प्रकाश लेकर के आगे बढ़ने की आवश्यकता है। तो इसके लिए सुंदर साथ को ये जो हवा है हमारे अंदर की वाणी नहीं समझी जा सकती है, उसको दिल से निकालना होगा। वाणी को सिर्फ पूजा घर में रखने की सामग्री समझना बंद करना होगा। आप रुमाल में ढकिए, कोई बात नहीं, सेवा पूजा भी कीजिए, लेकिन दिन में एक बार के लिए तो निकालिए कम से कम, एक बार के लिए बातें तो कीजिए राज्य से। अभी हमारी अवस्था कैसी है, मैं आपको दो दृष्टांत दूंगा, दोनों दृष्टांत को साथ में जोड़ करके समझना कि इससे पहले तो राज जी ने किसी और के माध्यम से कुछ कुछ संकेत में लिख करके बातें भेजी थी धर्म ग्रंथों के रूप में, उसको तो हम देख रहे थे। अच्छा, साक्षात राज जी वांग्मय स्वरूप में आए हैं कि नहीं? वाणी को हम क्या कहते हैं? आरती अंग चतुर्दश केरी पांच स्वरूप मिले एक भैरी, रास चरण प्रकाश पिंडुरिया खटरी तो घुटन। कभी हमने चरण को देखा? कभी हमने देखा? अच्छा, मान लो कि आप पतिव्रता स्त्री हैं, आपका पति घर में आए और आप उसको कंबल से ढक दें, कंबल से ढक करके आप उसके सामने अगरबत्ती करें, भोजन नहीं दे रही हैं आप, आपने सामने फल काट करके रख दिया, छप्पन भोग ला करके रख दिया, लेकिन कह रहे नहीं कंबल से बाहर नहीं निकलना है आपको। आपको कोई बुद्धिमान कहेगा? क्या कहेगा? आपने देखा भी नहीं, शकल भी नहीं देखी अपने पति की। वाणी तो क्या कहती है कि जो मासुक सेज न आइया देखा सुन्या न कही बात। अच्छा, राज्य की बात कहां से सुनेंगे? इसके माध्यम से। राज्य से बातें कैसे करेंगे? इसके माध्यम से। यदि इसके माध्यम से बात नहीं की तो क्या कहेंगे कि सुख अंग न लियो इन सेज को ताए निर्फल गई जो रात। अब हमें हमारी रात निर्फल गंवानी है या फिर सफल करनी, वो तो हमारे हाथ में है ना। आपको क्या करना है? सफल रात चाहिए कि निर्फल? सफल चाहिए तो फिर राज्य से बातें करनी होगी, राज्य की बातें सुननी होगी। एक उदाहरण ये है। और दूसरा उदाहरण कि हम जो लोग हमें ये कहते हैं कि वाणी हवा है, हर कोई नहीं समझ सकता, हमारे माध्यम से ही समझना होगा, उनकी बातें सुनते हैं, राज्य की बातें नहीं सुनते। राज्य ने जो कहा है उनकी बात नहीं सुनते, और जिनको हम मान लेते हैं कि इन्होंने हमारा संबंध राज्य से जोड़ा है, जैसे मान लो एक उदाहरण के लिए कि एक कोई ऐसे गुरु हैं जिन्होंने, जिनसे हमने तारतम्य ग्रहण किया है, यदि वो वाणी के विमुख बात करे, वाणी के विपरीत बात करे, तो हमें सुनना चाहिए कि नहीं सुनना चाहिए? सुनना चाहिए कि नहीं सुनना चाहिए? साफ कहना, बिना डरे नहीं सुनना चाहिए, क्योंकि Bitak के एक प्रसंग में, लक्ष्मीदास जी वाला प्रसंग है ना सूरत का, उस प्रसंग में राज्य ने स्पष्ट कर दिया कि वाणी के खिलाफ तो मैं भी कहूं तो मेरी ना सुनो, हम तो किसी की भी सुन रहे हैं जो वाणी के विपरीत बात कर रहे हैं। तो हमारी अवस्था कैसी है कि जैसे एक जगह पे शादी हो रही है और शादी में पंडित जी क्या करते हैं, पंडित क्या करते हैं, कुछ मंत्रों के द्वारा पुरुष और स्त्री में, लड़का और लड़की में संबंध स्थापित करने का काम करते हैं और कहते हैं कि ये तुम्हारा विवाह संपन्न हुआ, आज से तुम पति पत्नी हुए, कुछ मंत्र आपस में बोलते हैं। उसके बाद वो जो लड़की है, जो दुल्हन है, वो पति के साथ जाएगी कि पंडित के साथ? हाँ जी, पति का सुनेगी कि पंडित का? अच्छा, पत, वो जो दुल्हन है वो ये कहे कि नहीं, हमारा संबंध इसके साथ तो इन्होंने जोड़ा है, ये बड़े हैं, तो उस स्त्री को आप क्या कहेंगे? बुद्धिमती कहेंगे कि बेवकूफ कहेंगे? क्या कहेंगे? पतिव्रता स्त्री कहेंगे? क्योंकि पतिव्रता स्त्री किसके पास जाएगी? पति के पास। और जो पति को छोड़कर के पंडित के पीछे भागे उसका क्या? तो वाणी का जो ज्ञान है, वाणी में तो राज्य है ना, हक बैठे इन इलम में तो दिल अर्श हुआ रूहन। जब राज्य बैठे, हम राज्य को छोड़ करके, हमारी आत्मा के पति को छोड़ करके जिन गुरु ने संबंध जोड़ा है उनके पीछे यदि भागे तो हम पतिव्रता स्त्री कहलाएंगे। बस इतनी बात यदि हम समझ गए तो आत्म जागृति के लिए आधा रास्ता हमारा तय हो गया, बाकी तो हमें आगे चल करके तय करना ही है। तो मैं बस अंतिम में सुंदर साथ को यही कहूँगा कि ये जो वाणी है जिसको पाने के लिए सब लोगों ने इतनी तपस्या की है, इस वाणी को हम सिर्फ मंदिर में ना रखें, मंदिर में रखना किसी निश्चित समय के लिए, लेकिन इस वाणी को हम निकाल करके पढ़ें। और पढ़ना कैसे, वो मैंने आपको बताया कि राज्य और हम आपस में बात कर रहे हैं उस तरह से समझ लीजिए कि जब आप वाणी पढ़ करके बैठे हैं तो खिलवत में बैठे और कोई दूसरा नहीं है, हो तो भी नहीं, फर्क नहीं पड़ता ऐसा कि अभी हम सिर्फ राज्य और मैं हैं। इस भाव से पढ़ना है, समझना है और हृदय में लाना है, और जो बात हमें समझ में आई उस पर आत्मसात करना है, उस पर चलना है। तो जितना हम चलेंगे उतनी पात्रता बनती जाएगी, फिर हकीकत मारिफत सारे भेद हमसे खुलते जाएंगे। बस इतना ही आज स्वीकार करें, मेरा समय पूरा होता है। चौपाई दोहराई। किन एक बूंद ना पाइया, रसना भी वचन, ब्रह्मांड धनियो देखिया, जो कहावे त्रैगुण, जो कहावे त्रैगुण। बोलो श्री Prannath प्यारे की, सदगुरु महाराज की। प्रणाम।